अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कतर खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों में कतर से सबसे पहली जो खबर आ रही है, Qatar Foundation launch green island recycling hub in education city. Qatar Foundation की तरफ से दोस्तों एक ग्रीन लैंड रिसाइकलिंग हब को बनाया जा रहा है, यानी वो बनाया जा रहा है एजुकेशन सिटी में। तो इसका मतलब दोस्तों ये होगा कि वहाँ पे सभी चीज़ों को वहाँ पे रिसाइकल किया जाएगा। बहुत सारी चीज़ दोस्तों देखे होंगे आप लोग, उसको बेकार पड़ी होती है या बेकार हो जाता है, ख़राब हो जाता है, तो लोग उसे बर्बाद कर देते हैं। पर उन चीज़ों को दोस्तों अब रिसाइकल किया जाएगा और रिसाइकल करने के साथ साथ उनको दोबारा यूज़ किया जाएगा। इससे दोस्तों फ़ायदा बहुत सारे लोगों को होगा, जैसे कि दोस्तों जितने लोग भी वहाँ पर रिसाइकल सामान का यूज़ करते हैं उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगली जो अपडेट आ रही, Qatar facility another successful reunion of Ukraine Russia children with their family. दोस्तों कतर की तरफ से लगातार यूक्रेन को मदद किया जा रहा है, जैसा कि आप लोग जानते होंगे। तो दोस्तों कतर की तरफ से कुछ वहाँ पे यूक्रेनियन बच्चों को वहाँ पे निकाला गया, यानी जो वार एरिया है वहाँ से निकाला गया, और दोस्तों रशियन चिल्ड्रन भी वहाँ पे थे, जिसके बाद उनके माता पिता से उनकी मुलाकात करवाई गई, जैसे कि वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों आप फोटो में देख सकते हो। भाइयों देखिए, अभी देश के दो चार देशों की स्थिति बहुत ही खराब है, रसिया और यूक्रेन के बीच में, इसराइल फिलिस्तीन के बीच में और इसराइल और लेबनान के बीच में। तो लगातार दोस्तों अभी पूरी दुनिया में पांच मुल्कों में जंग जारी है, तो दोस्तों उसमें यूक्रेन भी काफ़ी ज़्यादा तबाह हो चुका है। अगली जो अपडेट आ रही है, Qatar pledge additional hundred million in humanitarian aid to Gaza. दोस्तों कतर की तरफ से लगभग 100 मिलियन डॉलर का मदद भेजा गया है गाजा। गाजा दोस्तों आप जान ही रहे होंगे, बताने की खैर मुझे जरूरत नहीं है। तो ये साथियों कतर की तरफ से ऑफिशियली कल के दिन ये अनाउंसमेंट किया गया कि कतर की तरफ से 100 मिलियन यूएस डॉलर का मदद भेजा जाएगा गाजा, जिसमें खाने पीने की चीज़ें, दवाइयाँ वगैरह, शेल्टर्स वगैरह और जो भी जरूरत की चीज़ें होती है वो सारी चीज़ें दोस्तों दिया जाएगा। अगली जो अपडेट आ रही है साथियों, avoid impulse buying, plan your meals. दोस्तों कुए कतर में एक और खबर आ रही है कि फूड वेस्ट जो होता है लगातार वहां पे बर्बाद किया जाता है, यानी खाने पीने की चीज़ों को जो बर्बाद किया जाता है तो उसे अब दोस्तों वहां पे स्टोरेज किया जाएगा और जो ज़रूरतमंद लोग होंगे उसको ये खाना को वहां पे प्रोवाइड अप किया जाएगा। अब जाहिर सी बात है दोस्तों कतर के लोग तो वो खाना खाएंगे नहीं, तो दूसरे मुल्कों में इसे भेजा जाएगा। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही बहुत ही बड़ी खबर है भाई, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग बताया कि अभी कुवैत में इसराइल और लेबनान के बीच में जंग जारी है। तो दोस्तों हिजबुल्लाह के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। तो दोस्तों इसराइल की तरफ से दावा किया जा रहा है, जो हिजबुल्लाह का जो मेन लीडर है उसको एयर स्ट्राइक में मार गिराया गया है। जैसा कि दोस्तों खबरों में यहाँ पे पढ़ना आप चाहो तो पढ़ सकते हो, खबर दोस्तों यही निकल के फिलहाल अभी आ रही। ईरान से Hezbollah leader part to continue despite his killing, यानी उनकी मौत की पुष्टि कर दी गई है इसराइल की तरफ से भी, ईरान की तरफ से भी किया जा रहा है। तो ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।